गुंडा मवालियों को चुनेंगे तो उससे उम्मीद क्या कर सकते हैं? अब इनकी ये औकात हो गई कि लोगों की बिकनी और चड्ढी तक झांक रहे हैं कि भगवा है कि पीला है, हैं? इनको चाइना हमारे सरहदों को कैप्चर कर लिया, इससे कोई लेना देना नहीं है। और चाइना उसमें नौकरी कौन कर रहा है? विदेश मंत्री का बेटा। तो कौन है टुकड़े टुकड़े गैंग का आदमी?
देश विश्व गुरु बन रहा है, क्योंकि आज अब जो देश में हो रहा है वो हो रहा है रंगों की राजनीति। जी हाँ, लगातार जो ऑरेंज कलर जो हमेशा से ड्रेसअप पहनती थी एक्ट्रेस, अब जो है उस पर भगवा रंग का जो रंग चढ़ा दिया गया है और लगातार बवाल हो रहा है मध्य प्रदेश में। जिस तरीके से भगवा रंग की ड्रेस को लेकर आगजनी हो रही है, तबाही मचाई जा रही है, तो उसी पर अभी चर्चा करेंगे और बात करेंगे। हमारे साथ हैं PANKAJ SHRIVASTAV जी। तो पंकज जी, पहले तो ये बताइए कि जिस तरीके से भगवा रंग की ड्रेस को लेकर इतना बवाल हो रहा है, क्या एक्ट्रेस की ड्रेस अब मंत्री लोग तय करेंगे कि वो किस कलर की ड्रेस पहने?
कौन सा मंत्री और कैसा मंत्री, कब कौन सा गुंडा वजीर हो जाए, ये सारे गुंडे मवाली हैं, पॉकेट मार हैं। आप गृह मंत्री को देखिए, निशित प्रमाणिक को, बंगाल में वो लूट खसोट करता था, जगहना जेवर के दुकान में डकैती करता था, एक तारी पार है, दूसरा प्रभात गुप्ता का हत्यारा है। जब आप क्रिमिनलों को चुनेंगे, समझिए गुंडा मवालियों को चुनेंगे, तो उससे उम्मीद क्या कर सकते हैं? सवाल है कि इनको ये करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? ये देश की आवाम को सोचना पड़ेगा। जिनको रोटी कपड़ा मकान की बात करनी थी, जिनको शिक्षा रोजगार स्वास्थ्य की बात करनी थी, तो वो ना करके वो नित नए डेली एक नया नया मनोहर कहानियां सुनाते हैं लोगों को। कभी खाना पोहा से पहचानिए, तो कभी कपड़ों से पहचानिए, तो कभी इससे पहचानिए। ये लोग का माने एक होता है ना कि जन्मजात जन्मजात जो मदारी होता है, ये मोदी नहीं मदारी है, इनको झूठ बोलने की पैदाइशी बीमारी है। तो जिस टीम का कैप्टन ही बहुरूपिया होगा, जुठलर होगा, माने आप समझिए कि ड्रामेबाज होगा, अभिनय का मास्टर होगा, इन्होंने तो जॉनी लीवर को भी फेल कर दिया, इन्होंने सबको फेल कर रखा है। कलाकार तो इतने बड़े हैं कि हर चीज़ में एक नया नया शगुफा लाते। एक बात बताइए, अब इनकी ये औकात हो गई कि लोगों की बिकनी और चड्ढी तक झांक रहे हैं कि भगवा है कि पीला है, हैं? आप बताइए। और ये अनभक्तों अपने दीदी दीपिका पादुकोण को देखा होता, जिस ऐसे पैर रखी हुई है तो भगवा के ऊपर रखी हुई है। आप रवीना टंडन को देख लीजिए, अक्षय कुमार और कितने ये सब, वो आम चूस के खाते कि काट के खाते कि कार्बाइड में पका के खाते कि पेड़ में पका के खाते, तो उसको नहीं कहेगा।
एक बात सबसे एक बात बताइए, सूरज अगर ये भगवा है तो क्या ये मुसलमानों को रोशनी नहीं दे रहा? क्या क्रिश्चियनों को रोशनी नहीं दे रहा? अगर ये हिंदू होते तो सिर्फ हिंदू को ही देते।
आप तो साइंस पे पहुँच गए।
अरे भाई, साइंस पर पूछ रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ, मैं अध्यात्म की भी बात कह रहा हूँ। अगर ये पेड़ हरा है, ये हरा रंग मुसलमानों का होता तो ये हिंदुओं को हवा नहीं देता, छांव नहीं देता। तो ये चीजें प्रकृति ने हम सबके लिए दिया है, मानव समाज के लिए दिया है, इंसानियत के लिए दिया है कि हम जिंदा कैसे रहेंगे, इसके लिए इन्होंने ऑक्सीजन देने का काम किया है। इसीलिए हमारे धर्म में इसमें जल चढ़ाने की परंपरा है, हम इनको पूजते हैं। चौरासी लाख योनियों का भरण पोषण सिर्फ इंसान करता है और एक ही इंसान है जो अच्छा भी करता है और बुरा भी करता है। ये पेड़ पौधे तो अच्छे बुरे नहीं करते, ये सिर्फ और सिर्फ सबके लिए समान रूप से। आपने सूरज और भगवा और हरा दोनों की बात बताई, अगर इनमें अंतर होता तो ये लोगों से नफरत करते। तो ये नफरती लोग हैं, ये वही लोग हैं जब गोरे अंग्रेजों ने नफरत लाया देश में, डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी लाई, ये उनकी दलाली करने वाले लोग हैं। ये 1942 में आपने देखा हो, मन सुना होगा, इतिहास पढ़ा भी होगा कि 1942 में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन का आगाज किया था, तो इन लोगों ने विरोध किया था। जब नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद हिंद फौज का गठन किया था तब इन लोगों ने विरोध किया था। जब आप जब सोच सकते हैं कि ये सिर्फ और सिर्फ विरोध के अलावा कुछ नहीं जानते। आपने ये भी देखा होगा, भाजपा के सरकार में आने से पहले बीफ पर बहुत चर्चा होती थी, मॉब लिंचिंग होती थी और गोमांस पर इतनी चर्चा होती थी कि न जाने कब कहाँ किसके साथ क्या हो जाए। और जितने बूचड़खाने हैं वो भाजपा आरएसएस से संबंधित लोगों के हैं। खुद उत्तर प्रदेश का एक गुंडा मवाली अपराधी, जिस पर 70 से अधिक अपराधनाथ, ढोंगी अपराधनाथ पर जिस पर 70 से अधिक धाराएं दर्ज हैं, आज उस उत्तर प्रदेश में कितने बूचड़खाने चल रहे हैं ये बताएं भाजपा के लोग। और पूरे विश्व में भारत गोमांस निर्यात में नंबर वन कैसे बना एक्सपर्ट में, तो ये बताएं। सबसे बड़ी बात है, इनका काम से कोई लेना देना नहीं है। इनको चाइना हमारे सरहदों को कैप्चर कर लिया, इससे कोई लेना देना नहीं है। चाइना बार बार आकर हमारे सीमा के अंदर पुल तोड़ जाता है, इनसे कोई लेना देना नहीं है। इनका महंगाई से कोई लेना देना नहीं है, इनका बेरोजगारी से कोई लेना देना नहीं है, इनका महिलाओं पर असुरक्षा से कोई लेना देना नहीं है। चूँकि चिन्मयानंद जैसे लोग इनकी पार्टी में हैं और वो गृह मंत्री तक होते हैं। सोच लीजिए, एक बलात्कारी, एक गुंडा, एक मवाली, एक लुटेरा इनके सरकार में मंत्रिमंडल में होता है, तारीपार मंत्री होता है, तो आप इनसे उम्मीद क्या कर सकते हैं?
अभी आपने बाबा योगी जी की बात की, वहाँ तो गौ माता को भैया पूजा जा रहा है, मंत्रोच्चारण करवाए जा रहे हैं गौ माता के लिए, गौ को माता माना जा रहा है, गौशालाएँ बनवाई हैं।
हम्म। अच्छा सिर्फ़ अरे सिर्फ़ कैमरा पर अरे सिर्फ़ कैमरे पर कि कैमरा के बाहर भी ये सब सिर्फ़ फ़ोटो शूट कराते SOCIALMEDIA पर डालते उसके बाद भूल जाते।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
आप जब उत्तर प्रदेश में जाएँगे तो ब्राह्मण और गाय की स्थिति बराबर है। अभी बुलंदशहर में एक ब्राह्मण लड़की के साथ गैंगरेप हुआ और पूरे परिवार को फंसाया जा रहा है, उसको आत्महत्या का शक्ल दे दिया गया।
हम्म।
और खुद पुलिस वाला ये कह रहा है कि लड़की के भाई बाप ने ही इसको मार दिया है, बताओ।
हम्म।
तो ये चीज़ें, ये हिंदू धर्म के हिसाब से चल ही नहीं रहे, ये RAVAN कौरव और कंस के हिसाब से चल रहे हैं। अभी गोरखपुर में पीडब्ल्यूडी वाले ने ब्राह्मण परिवार, रविदास परिवार के लोगों की दुकानें तोड़ दी। उस समय उनका हिंदू तो चला जाता है, इनका हिंदू कौन? नीरव मोदी। आइए बैंकों का पैसा लूटिए और विदेश चले जाइए। ऋषि अग्रवाल, मेहुल चौकसी, तमाम ये हिंदू हैं, बाकी को तो ये हिंदू मानते नहीं। रंग की बात आपने की, भगवा रंग दीपिका पादुकोण से लेकर रवीना टंडन, तमाम वो एक्ट्रेस जो अक्षय कुमार के साथ भी हमने मूवी देखी है, हम एक दर्जन ऐसी मूवी बता देंगे। और आने वाली भी फ़िल्म द हेट स्टोरी में देख लीजिए, जो विवेक अग्निहोत्री इतनी बड़ी बड़ी बातें करता है और उसमें भगवे का क्या मतलब
हम्म।
प्रयोग किया है, तो वो वहाँ नहीं करते, क्योंकि उनसे उनको पार्टी फंड में चंदा मिल गया होगा।
हम्म। अच्छा।
जिससे चंदा नहीं मिलता है उनके घर ये बाहर में प्रदर्शन करने लग जाते हैं।
अच्छा।
ये सिर्फ और सिर्फ चंदा कमाने का इनका ये है।
अच्छा, भाजपा की जो मनमीत राणा जो है, भाजपा की सांसद है, वो भी कभी एक्ट्रेस रही थी और उन्होंने भी भगवा ड्रेस में तमिल फिल्म में इतना अश्लील जो है पिक्चर्स दी थी, लेकिन वो एक तरफ भाषण दे रही हैं और बोल रही हैं कि भैया भगवा का अपमान हो रहा है और ऐसे लोगों पर कार्रवाई होनी चाहिए, तो ये कितना सही है? वहीं रवि किशन को भी एक भगवा ड्रेस में एक हीरोइन के साथ अश्लीलता करते हुए ऐसा सॉन्ग दिखाया गया है, वहीं मनोज तिवारी ने भी ऐसा ही सॉन्ग फरमाया है, तो फिल्माया है, तो उसमें भी ये हम्म।
मैं आपको क्या कहना कि अब जितने पॉकेट मार को देखा है आपने, अभी कभी के गए हैं बस में, ट्रेन में सफ़र किया आपने, तो पॉकेट मार क्या कहता है?
हम्म।
सावधान, अपने अपने जेब पर्स मोबाइल का ध्यान रखना। तो आप जैसे ही अपने कीमती सामान का ध्यान रखेंगे, पॉकेट मार देख लेगा और आपकी पॉकेट मारी करेगा।
हम्म।
ये सारे भाजपा आरएसएस के लोग पॉकेट मार हैं। ये वही काम करते हैं जिसका ये विरोध करते हैं। ये मॉब लिंच, गौ हत्या पर मॉब लिंचिंग करते थे, बीफ एक्सपर्ट में नंबर वन है।
ये हिंदुत्व की बात कहते थे, हिंदुओं पर अपराध के मामले में सबसे ज़्यादा है। ये हिंदुओं का शोषण करने वाले लोग हैं, ये हिंदुओं को बलि का बकरा बना रहे हैं। तो ये चीज़ समझना होगा आखिर कब तक हिंदू धर्म का ये उपयोग करते रहेंगे और अपने फ़ायदे के लिए।
आखिर आप जैसे लोग भी कब तक भाजपा को बदनाम करेंगे?
हम जैसे लोग जब तक भारतीय जनता पार्टी देश को गुमराह करेगी, देश में नफरत फैलाएगी, देश में वैमनस्यता फैलाएगी, अपनी जान को हथेली पर रखकर विरोध करते रहेंगे।
अच्छा, जेएनयू में गई थी दीपिका जी, क्या इसीलिए बायकॉट हो रहा है, इसीलिए इस भगवा रंग को लेकर के इतना बवाल मच रहा है कि वो जेएनयू में गई थी, टुकड़ा टुकड़ा गैंग से उनका जो है समर्थन करने गई थी, नाता बताया जा रहा है।
हम्म और कुछ बोलोगे आप?
हम्म यही बोला जा रहा है ना।
चाइना से, चाइना दूतावास ने, और चाइना उसमें नौकरी कौन कर रहा है?
हम्म। हम्म।
विदेश मंत्री का बेटा।
हम्म।
तो कौन है टुकड़े टुकड़े गैंग का आदमी?
हम्म।
आप बताओ कौन गया था भाजपा का, कौन सा आरएसएस का नेता गया था? चौदह आदमी वहाँ कौन सा शिक्षा लेने गया था चाइना में?
हम्म।
और कैसे कहा था कि भारत में सबसे बड़ी पार्टी भारतीय जनता पार्टी है, चाइना में कम्युनिस्ट पार्टी है।
हम्म।
कम्युनिस्ट का भारतीय जनता पार्टी से क्या लेना देना है बताओ।
हम्म।
और जब चाइना आज से तो नहीं हो रहा, चाइना हमारा दुश्मन है, तो हम दुश्मन को क्या कहेंगे कि आओ झूला पर झूलो सावन के बहारों में।
हम्म। मोदी जी ने तो लाल लाल आंखें दिखा दी हैं उनको।
अरे भैया कौन सा लाल? मोदी जी की आंखें नहीं है, काला चश्मा पहने हुए हैं। अगर आंख होता तो धृतराष्ट्र की तरह देश में मंदी को देखते, अर्थव्यवस्था को देखते, देश जो लूट रहा है, देश की जो सारी संपत्तियों को लूटा जा रहा है, नहीं देखते।
हम्म। हम्म।
प्रधानमंत्री जी धृतराष्ट्र की तरह अंधा होकर सिर्फ और सिर्फ जिस तरीके से धृतराष्ट्र दुर्योधन के मोह में, तो प्रधानमंत्री जी अपने पार्टी के मोह में देश का चाहे कुछ भी हो जाए, प्रधानमंत्री को उससे कोई लेना देना नहीं है।
रूबिका लियाकत कह रही है कि एक भी सैनिक नहीं मारा गया है भारत देश का, हमारे ही सैनिकों ने उनको मारा है, एक भी सैनिक नहीं मारा गया है।
गलवान में, गलवान में जो बीस सैनिक शहीद हुए, वो क्या हुआ?
हम्म। हम्म।
और रूबिका जी को बोलते हैं ना, अरे भैया रूबिका भी कोई पत्रकार हैं, हैं?
हम्म। हम्म। अवार्ड मिला है, चैट शो का अवार्ड मिला है उन्हें।
अवार्ड किसको मिलता है? लाइए पैसा हम आपको दिला दें अवार्ड और
अच्छा,
पैसे से अवार्ड मिलता है क्या?
सर्टिफिकेट। और क्या मिलता है? काहे का अवार्ड मिलेगा?
देश की इतनी जानी मानी रा, राष्ट्रीय पत्रकार हैं वो
अरे फिर जानी मानी। अरे भैया सुन तो लो,
अपमान
देश के हित में बात
अरे सुन
कर रहे हैं आप।
करते हैं।
लो ना, अपमान कर रहे हैं, हकीकत बता रहे हैं,
हम्म
हाँ।
मिर्ची लग रही है।
हम्म।
सारे पैसे पर बिकते हैं अवार्ड।
हम्म।
ऐसे लोगों को देकर जो दिखावा किया जाता है ना, किस हिसाब से क्या पत्रकारिता करती हैं वो?
हम्म। हम्म।
कभी ज़मीन पर जाकर, कभी लट्ठा गांव पर जाकर रिपोर्टिंग करी है, कभी मोरबी पर जाकर रिपोर्टिंग करी है, कभी गुजरात में ही जाकर जहां लोगों के घर में उज्ज्वला योजना का रिफिलिंग कराने का पैसा नहीं है उस पर बात करी है।
हम्म। हम्म।
जो फसल बीमा योजना पूरे देश में चल रहा उसका गुजरात में ही विरोध क्यों है, बैन क्यों है, बताओ आप।
हम्म।
आप तो पत्रकार हो, आपको पता है प्रधानमंत्री फसल योजना गुजरात में नहीं लागू है।
हम्म, हम्म। हाँ।
फिर हाँ, उसमें कितना भ्रष्टाचार हुआ आपको पता है?
हाँ। हाँ।
साठ हजार स्कूल बंद हुए, सत्ताईस साल के शासनकाल में एक भी अस्पताल नहीं बना, कभी पता है?
क्यों लागू नहीं है वही मैं हमारे दर्शकों को हम्म। हम्म। हम्म।
तो फिर
तो मगर वहां से भाजपा तो जीत गई है ना, मोरबी से ही सोचिए, वहां से जो वो अध्यक्ष जीते हैं भाई, जीत तो रहे हैं।
हम्म हम्म घोड़ा के पैर के सिक्कर से बांध दीजिए, कहिए गधा जीत गया है।
हम्म।
जो पांच बार है, सुन नहीं रहे भाई, सुन नहीं रहे, गलती सिर्फ उसी की थी, दोस्त था प्रधानमंत्री का, आदो गलती हो गया विधायक का।
वो तो मोरबी में जिसकी जिसकी गलती थी उनको सजा मिल जाएगी, लेकिन जी, जीत गए हैं वो तो। हम्म। अच्छा, तो पुल प्रधानमंत्री जी बना रहे थे।
आप बताओ, जो घड़ी, अरे भाई, घड़ी बनाने वाली जो कंपनी, जो प्रधानमंत्री का मित्र है और प्रधानमंत्री ने अपने बचपन के सारे कर्जे उतार कर उसको बचा कर किया है, तो क्या आपकी नज़र में वो मजदूर का गलती है?
हाँ। हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
क्या उस सिक्योरिटी गार्ड का गलती है? आप पत्रकार हो, थोड़ा सा भी दिमाग है या नहीं है?
हम्म।
रोटी खाते ना आप?
अच्छा। हम्म।
नहीं खाते?
हम्म।
तो आप एक बात बताओ, उस वहाँ काम करने वाले मजदूरों की क्या गलती है जिन मजदूरों को जेल में बंद कर दिया गया?
हम्म।
जो कॉन्ट्रैक्टर होगा, जेल तो उसको होनी चाहिए ना।
हम्म।
आखिर उस कॉन्ट्रैक्टर को जो घड़ी बनाने वाले को पुल बनाने का ठेका दिया गया, बगैर टेंडर का और बगैर एनओसी का चालू कर दिया गया, तो इसमें पूरा रैकेट वहाँ भाजपा आरएसएस के लोग फंसे पड़े हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन है क्या, आप लोगों को जो खबरें दिखानी है, आप सारी चीज़ें पूछ लोगे, सारी बातें पूछ लोगे कि अमिताभ बच्चन ने पालक खाई, उनके दांत में पालक फंस गया, हरे रंग की पोटी की, लेकिन आपको चाइना का खबर ना मिलता।
हम्म। हम्म। अच्छा। हाँ। हाँ। हम्म।
रजत शर्मा जैसे पत्रकार कहते हैं कि अमिताभ बच्चन ने हरे रंग की पोटी की।
हम्म।
अरे तो भैया ये भी तो पता कर लो ना कि चाइना ने कितने जमीन कैप्चर कर ली।
मतलब पत्रकारिता को आप बदनाम कर रहे हैं।
कम से ले रजत शर्मा जैसा
हम्म।
सीनियर पत्रकार जब पालक पर चर्चा डिबेट करता है, पोटी पर डिबेट करता है, वो चाइना पर डिबेट नहीं करता।
हम्म।
अरे मारा है तो फिर हिंदुस्तान ने मारा है, भारत की सेना ने,
हम्म।
अरे भाई, भारत की सेना आज से
तो क्या चर्चा करेंगे?
हम्म।
नहीं, सब दिन से, हम भारत के लोग सब दिन से साहसी हैं, वीर हैं। हम गोरे अंग्रेजों को भगा दिए।
हम्म।
भारत की मिट्टी क्रांतिकारियों की मिट्टी है।
हम्म।
हमें भारत माँ के वीर सपूतों पर कोई वो चर्चा ही नहीं है। आप ऐसा नहीं कहें, आप खुद कहते हैं कि उन्नीस सौ बासठ में का भारत नहीं है, तो क्या मतलब जो उन्नीस सौ बासठ में जो भारत माँ के वीर सपूत शहीद हुए, क्या आप उस पर सवाल उठा रहे हैं?
हम्म।
आप बताइए, आप बहुत फुच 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 कर रहे हो, तो उन्नीस सौ बासठ में जो हमारे भारत के माँ के वीर सपूत शहीद हुए, क्या उनकी कमजोरी थी? उन्होंने लड़ा, वतन के लिए जान दी, अंतिम सांस तक लड़ाई लड़ी। तो फौज पर सवाल उठाने वाला कोई भी हो देशद्रोही है, वो सवाल नहीं उठता।
हम्म।
सवाल है कि राजा कौन है, उस समय हमारे पास कुछ भी नहीं था। आज के नए भारत में हम विश्व को एक नई दिशा देने की ताकत रखते हैं। लेकिन प्रधानमंत्री जी पता नहीं चाइना के साथ झूला झूलने में ही मस्त क्यों रहते हैं, क्यों हजारों टन सब्जियां बर्बाद कर देते हैं।
वहाँ के हालात पता करने गए हैं मोदी जी अब।
झूला झूल के हैं?
अच्छा, झूला झूलने गए हैं।
कैसे झूला झूला, ऐसे ऐसे झूला झूल रहे सावन के झूलों में।
अच्छा,
एक भारतीय जनता पार्टी षड्यंत्र के तहत नीतीश कुमार की सरकार को गिराना चाहती है।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी की सरकार अपने आप को कट्टर हिंदुओं की सरकार कहने वाली, हिंदू धर्म में मदिरापान वर्जित है तो उत्तर प्रदेश में बैन करो, उत्तराखंड में तुम्हारी सरकार है, तुम्हारी सरकार हरियाणा में है, और बिहार में शराब आ कहां से रही है? और भारतीय जनता पार्टी के लोग, जब यही गोपालगंज में घटना हुई थी, जब भारतीय जनता पार्टी के लोग शामिल थे, उस समय विरोध ना कर रहे थे। तो शराब एक बहाना है, बिल्कुल साजिश षड्यंत्र प्रयोग का नतीजा है, ये जांच का विषय है।
मतलब अब साजिश साजिश हो रही है, आप ये बता रहे हैं। हम्म।
और बिहार के सीमावर्ती सभी राज्यों को सील कर देना चाहिए, गहन छापेमारी होनी चाहिए कि ये सारे केमिकल आखिर नीतीश कुमार की सरकार को अस्थिर करने के लिए कौन लोग प्रयोग कर रहे हैं। निश्चित तौर पर देश में पूर्ण शराबबंदी होनी चाहिए, पूरे देश में बंद होना चाहिए। शराब सभी समस्याओं का जड़ है, चाहे वो एक्सीडेंट का मामला हो, अपराध का मामला हो।
वो सब तो ठीक है, पर इसका हम्म आप बताइए आप।
लट्ठाकांड का दोषी कौन है बताओ? अरे हम पूछ रहे हैं, गुजरात में नरोदा बटवा में जो दारू बिक रहा है, जो ड्रग बिक रहे हैं, कौन है मास्टरमाइंड, किसके संरक्षण में?
हाँ, आप गुजरात में शराब
तो उस पर नहीं चर्चा करोगे? चर्चा उस पर भी होनी चाहिए, चर्चा करो ना, कौन है गुजरात का यमराज, उस पर चर्चा नहीं करेंगे। ये लोग भारतीय जनता पार्टी के लोग बिहार को बदनाम कर रहे हैं, बिहार को मौत के मुंह में ढकेल रहे हैं, इसका पुरजोर विरोध करते हैं।
अच्छा, आप बिहार से आते हैं इसलिए बिहार को बदनाम कर रहे हो।
अजीब हाल है।
हम्म।
तो राजौद गांव में क्या हुआ था?
हम्म।
वहाँ अमृत पिया गया था कि मदिरा पिया गया?
क्या हुआ था बताइए।
अरे पूछ रहे हैं, वहाँ अमृत पिया गया था, जिनकी आंखों की रोशनी चली गई, जिनकी किडनियां फेल हो गई, जिनके सुहाग उजर गए, जो बच्चे यतीम हो गए, तो आप उस पर भी चर्चा कर लीजिए।
हाँ। हाँ। हम्म।
मैं तो गया था, राजौद में मिला था, सारे हिंदू परिवार के लोग हैं, पिछड़े और दलित समाज से आते हैं, और सरकारी मुआवजा के नाम पर कुछ भी नहीं मिला, न मृतक के आश्रितों को नौकरी मिली। तो शराब जो है बिल्कुल गलत है, धर्म के हिसाब से भी और ऐसे भी। तो क्यों नहीं प्रधानमंत्री जी पूर्ण शराबबंदी की बात कहते हैं, पूरे देश में शराब बंद क्यों नहीं? और फिर इंडियन डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के तहत केंद्र के हर नियम को राज्य को मानने को बाध्य होना पड़ेगा। तो हम तो ये कहते हैं भारतीय जनता पार्टी अगर इतनी संवेदन संवेदना रखती है तो पूरे देश में पूर्णतः भारत में शराबबंदी होनी चाहिए।
अच्छा, बात रंगों की हो रही थी, अभी आखिरी सवाल मेरा ये है कि कंगना रनौत जो भारत की बेटी बताई जाती हैं, जिन्होंने भाई भारत का जो है आज़ादी का मकसद बताया कि अब आज़ाद हुआ है देश, तो अभी जो उनकी हाल ही में फिल्म आई है लॉकअप, उसमें एक जो बॉय है वो भगवा कलर की ड्रेस पहना हुआ है, उस पर उन्होंने बूट रखा हुआ है, पैर रखा हुआ है, बूट पहने हुए, तो इस पर बवाल नहीं हो रहा है।
देखिए, ये अनभक्तों की चाहती, इनसे पूछिए कि वो जब कम कपड़ों में होती हैं, सिगरेट पी रही होती हैं, ये उन लोगों को आइकॉन मानते, उनकी आइडियोलॉजी मानते।
हाँ। हम्म। हम्म।
दूसरी बात कि दीपिका का भी मैंने देखा, वो ऐसे पैर रखे हुए हैं भगवा पर, तो वो अपमान नहीं है।
हम्म।
और भारतीय जनता पार्टी के झंडे में हरा और भगवा दोनों हैं, जो खेत खलिहानों में, लेटरिंगों में, बाथरूमों में टांग दिए जाते हैं।
दी, दीपिका ने रखा या कंगना रनौत ने?
कंगना रनावत, वही मैं कह रहा हूँ कि जब बैन की बात होनी चाहिए तो रवीना के उस दृश्य पर भी बैन होनी चाहिए।
हाँ। हम्म। हम्म।
जब विवेक अग्निहोत्री जी की फिल्म में एक द हेट स्टोरी करके है, उसमें भी भगवा का दुरुपयोग है, तो हम कहते हैं उन सारे फिल्मों को सेंसर बैन करें।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर अनभक्तों ने में अगर दिमाग में भुस्सा है, अगर माँ का दूध पिया है, तो अक्षय कुमार की वो मूवी जो आम चूस के काटने वाली नहीं, जिसमें भगवे के साथ वो डांस कर रहे हैं, वो भी
हम्म। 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 मतलब बायकॉट होना चाहिए। अच्छा, आप बायकॉट बायकॉट के समर्थन में हैं आप?
रवि किशन का नहीं बायकॉट होना चाहिए। मैं तो समर्थन में कुछ भी नहीं हूँ।
हम्म।
रंग कौन सा, कौन कपड़ा पहनेगा, कौन क्या खाएगा, कौन पहन के चलेगा, कौन कैसे चलेगा, ये चीज नहीं होती है।
हम्म।
ये मुद्दा इसलिए उछाला है कि चाइना के मुद्दे पर प्रधानमंत्री घिरे हुए हैं, भारतीय जनता पार्टी घिरी हुई है, महंगाई के मुद्दे पर बैकफुट पर है, बेरोजगारी सबसे 45 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया, तो अब बैंक डूबने के कगार पर है, नौकरियां मिल नहीं रही है, लोग त्राही त्राही कर रहे हैं।
हम्म।
तो जो देश में जो त्राही त्राही है तो क्या होता है समझिए। एक बार हिटलर जा रहा था मुर्गा का पंख नोचते हुए, और उसको दो चार दाना डाल दिया। देश में जो त्राही त्राही हो रहा है उसको धार्मिक रंग दे दिया गया, फिर लोग उसमें लग गए, लोग अपने भूख प्यास को भूल, भूल गए, लोग अपने रंग में चले आए। तो इसलिए माइंड को डाइवर्ट किया जाता है। माइंड कंट्रोल करने का एक सबसे बड़ा एजेंडा है और वो इसी एजेंडे पर काम करते हैं।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो अभी PANKAJ SHRIVASTAV जी थे हमारे साथ, जो लगातार अभी भगवे रंग को लेकर यहाँ पर जो बवाल मचा हुआ है, मध्य प्रदेश में भी आगजनी हो रही है। सोचिए, एक रंग के लेकर बवाल मचा हुआ है। क्या शुरू से संतरी कलर जो है वो ड्रेसों में पहना नहीं जाता था, या एक्ट्रेस कभी बॉलीवुड में इस तरीके की ड्रेसेस नहीं पहनती थी, तो अभी इतना बवाल क्यों हो रहा है? तो ये सबसे बड़ी चर्चा का विषय है। आप भी सोचिए। इसी के साथ देखते रहिए JANHIT AWAZ. मेरे सहयोगी धर्मेंद्र के साथ में पूजा, YOUTHCONGRESS, दिल्ली।